Hello students, NCERT science class eight के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम class 8 science के चैप्टर 10 किशोरावस्था की ओर यानी reaching the age of adolescence के बारे में पढ़ेंगे। इस वीडियो में पूरे चैप्टर को स्टेप बाय स्टेप और बारीकी से समझाया गया है। पूरे चैप्टर को बेहतर ढंग से समझने के लिए आपको पूरी वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। इस चैप्टर में सबसे पहले हम समझेंगे किशोरावस्था एवं यौवनारंभ क्या होती है। मानव एक निश्चित आयु तक पहुंचने के बाद ही जनन कर सकते हैं। पिछले चैप्टर में हमने जंतुओं में जनन के बारे में पढ़ा। जनन एक ऐसी जैविक प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई भी प्रजाति अपने जैसे संतान की उत्पत्ति करते हैं ताकि पृथ्वी पर उस प्रजाति का अस्तित्व बना हुआ रह सके। अगर हम मनुष्य की बात करें तो मनुष्य एक निश्चित आयु तक पहुंचने के बाद ही जनन के योग्य बन पाते हैं। वृद्धि जन्म के समय से ही होने लगती है, परंतु 10 या 11 वर्ष की आयु के बाद वृद्धि में एकाएक तीव्रता आती है। मनुष्यों में वृद्धि जो होती है ये जन्म के समय से ही होने लगती है, परंतु जब कोई बच्चे या बच्ची का उम्र 10 या 11 साल की होती है, इस समय वृद्धि में एकाएक तीव्रता आती है। इस अवस्था में बच्चे की वृद्धि स्पष्ट दिखाई देती है। इस समय बच्चे युवावस्था में कदम रख रहे होते हैं। 11 वर्ष की आयु से प्रारंभ होकर 18 अथवा 19 वर्ष की आयु में शरीर में अनेक परिवर्तन होते हैं, जिसके कारण जनन परिपक्वता आती है। ऐसा देखा जाता है कि मनुष्यों की आयु 11 वर्ष से 18 अथवा 19 वर्ष के बीच अनेक प्रकार के शारीरिक परिवर्तन दिखाई देते हैं और इन परिवर्तनों के कारण मनुष्यों में जनन परिपक्वता आती है। यह अवधि किशोरावस्था यानी एडोलेसेंस कहलाती है। यानी मनुष्यों में यह जो अवधि है यानी 11 वर्ष से 18 या 19 वर्ष के बीच यह अवधि किशोरावस्था यानी एडोलेसेंस कहलाती है। लड़कियों में यह अवस्था लड़कों की अपेक्षा 1 या 2 वर्ष पूर्व प्रारंभ हो जाती है। ऐसा देखा जाता है कि लड़कियों में यह जो किशोरावस्था की अवस्था है ये 1 या 2 वर्ष पहले ही शुरू हो जाती है। हालांकि किशोरावस्था की अवधि व्यक्तियों में भिन्न-भिन्न हो सकता है।
एक टर्म है टीनेजर्स। ये टीनेजर्स क्या होती हैं? किशोरों को टीनेजर्स कहा जाता है। अगर हम टीनेजर्स शब्द में देखें तो इसमें टी डबल ई एन होता है। अगर हम नंबर की बात करें तो 13 से लेकर 19 तक, यानी 13 से 19 तक के बीच इसमें क्या होता है कि टी डबल ई एन शब्द होता है। अर्थात जब किसी मनुष्य की उम्र 13 से 19 वर्ष के बीच होती है तो इस उम्र को टीनेजर्स कहा जाता है, यानी किशोरों को टीनेजर्स भी कहा जाता है। हमारा अगला टॉपिक है यौवनारंभ में होने वाले परिवर्तन। जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया कि जब मनुष्यों में 10 या 11 साल की उम्र हो जाती है और इस प्रकार ये 10 या 11 साल से 18 या 19 साल के मध्य अनेक प्रकार के शारीरिक परिवर्तन दिखाई देते हैं। अब हमें यहाँ पर जानना है कि यौवनारंभ में होने वाले परिवर्तन कौन-कौन से हैं। इसमें पहला जो परिवर्तन है वह है लंबाई में वृद्धि। यौवनारंभ के दौरान लंबाई में एकाएक वृद्धि होती है। जब किसी बच्चे की उम्र 10 या 11 साल से 18 या 19 साल के बीच होती है तो इस अवधि में शरीर में एकाएक वृद्धि होती है, जिसके कारण शरीर की लंबाई अत्यधिक बढ़ जाती है। इस समय पैर या हाथ की हड्डियों की लंबाई में वृद्धि होती है और व्यक्ति लंबा हो जाता है। वृद्धि के इन वर्षों में संतुलित आहार आवश्यक है। अगला परिवर्तन है शारीरिक आकृति में परिवर्तन। यौवनारंभ के समय लड़कों एवं लड़कियों के शारीरिक आकृति में कई परिवर्तन दिखाई देते हैं। लड़कों में कंधों एवं सीना अधिक चौड़े हो जाते हैं, जबकि लड़कियों में कमर का निचला भाग चौड़ा हो जाता है। लड़कों में शारीरिक पेशियां लड़कियों की अपेक्षा अधिक सुस्पष्ट एवं गठी हो जाती हैं। इस प्रकार यौवनारंभ के समय लड़कों और लड़कियों में अनेक शारीरिक आकृति में परिवर्तन दिखाई देते हैं। अगला परिवर्तन है स्वर में परिवर्तन। यौवनारंभ के समय लड़कों में स्वर यंत्र विकसित होकर अपेक्षाकृत बड़ा हो जाता है। लड़कों में बढ़ता हुआ स्वर यंत्र गले के सामने की ओर सुस्पष्ट उभरे भाग के रूप में दिखाई देता है, जिसे एडम्स एप्पल यानी कंठमणि कहा जाता है। यौवनारंभ के समय क्या होता है कि लड़कों में जो स्वर यंत्र होती हैं ये बड़ी हो जाती हैं और गले के सामने ये उभरे भाग के रूप में स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं और इस उभरे हुए भाग को एडम्स एप्पल यानी कंठमणि कहा जाता है। अब आइए चित्र के जरिए हम देखते हैं कि किसी लड़के में एडम्स एप्पल कैसी होती है।
हर व्यक्ति में स्वरयंत्र होता है और इसी स्वरयंत्र के कारण व्यक्ति आवाज उत्पन्न कर सकता है। जब कोई लड़के यौवनारंभ की अवस्था में कदम रखते हैं तो उनका स्वरयंत्र अपेक्षाकृत बड़ा हो जाता है, जिसके कारण ये गले के सामने उभरे हुए भाग के रूप में दिखाई देती हैं और इसी उभरे हुए भाग को एडम्स एप्पल यानी कंठमणि कहा जाता है। जबकि लड़कियों में स्वरयंत्र अपेक्षाकृत छोटा होता है, अतः बाहर से सामान्यतः दिखाई नहीं देता। लेकिन अगर लड़कियों की बात किया जाए तो लड़कियों में जो स्वरयंत्र होती हैं ये अपेक्षाकृत छोटी होती है और ये बाहर से आसानी से दिखाई नहीं देती हैं। सामान्यतः लड़कियों का स्वर उच्च तारत्व वाला होता है, जबकि लड़कों का स्वर गहरा होता है। सबसे पहले क्या होता है कि दोनों का यानी लड़के का और लड़की का स्वर बचपन में एक जैसा होता है, लेकिन जैसे जैसे बच्चे यौवनारंभ में कदम रखते हैं तो लड़कियों का स्वर जैसा रहता है बचपन में वैसा ही रहता है, लेकिन लड़कों के केस में क्या होता है कि ये एडम्स एप्पल जो है ये अपेक्षाकृत बड़ा हो जाता है, जिसके कारण लड़कों का स्वर गहरा हो जाता है। इसी प्रकार यौवनारंभ के समय अगला जो परिवर्तन है वह है स्वेद एवं तेल ग्रंथियों की क्रियाशीलता में वृद्धि। किशोरावस्था में स्वेद एवं तेल ग्रंथियों का स्राव बढ़ जाता है। जब कोई बच्चे किशोरावस्था के समय में प्रवेश करते हैं तो उस समय उनकी स्वेद एवं तेल ग्रंथियों का स्राव बढ़ जाता है। इन ग्रंथियों की अधिक क्रियाशीलता के कारण कुछ व्यक्तियों के चेहरे पर फुंसियां और मुहासे आदि हो जाते हैं। किशोरावस्था में सबसे महत्वपूर्ण जो शारीरिक परिवर्तन होता है वह है जनन अंगों का विकास। यौवनारंभ में लड़कों एवं लड़कियों का जनन अंग पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है। लड़कों में वृषण से शुक्राणु तथा लड़कियों में अंडाशय से अंडाणु उत्पादित होने लगते हैं। साथ ही अंडाशय से अंडाणुओं का निर्मोचन भी प्रारंभ हो जाता है। जब कोई बच्चे यौवनारंभ के समय में प्रवेश करते हैं तो उस समय उनके जनन अंगों का पूर्ण रूप से विकास होता है। लड़कों में वृषण से शुक्राणु और लड़कियों में अंडाशय से अंडाणु का उत्पादन होना भी शुरू हो जाता है। तो इस प्रकार जनन अंगों का पूर्ण विकास होता है यौवनारंभ के समय। मानसिक, बौद्धिक एवं संवेदनात्मक परिपक्वता प्राप्त होना। जब कोई लड़के या लड़की यौवनारंभ के समय में प्रवेश करती हैं तो उनकी मानसिक, बौद्धिक और संवेदनात्मक परिपक्वता आती है। किशोरावस्था में व्यक्ति के सोचने के ढंग में परिवर्तन आता है। उनमें बौद्धिक विकास भी होता है तथा सोचने विचारने में काफी समय लेते हैं। इस अवस्था में उनके मस्तिष्क की सीखने की क्षमता सर्वाधिक होती है।
अगला शारीरिक परिवर्तन है गौण लैंगिक लक्षण। जब कोई बच्चे या बच्ची युवावस्था में कदम रखते हैं तो उनमें गौण लैंगिक लक्षण भी दिखाई देते हैं। युवावस्था में लड़कियों में स्तनों का विकास होने लगता है तथा लड़कों के चेहरे पर दाढ़ी मूछ आने लगती हैं। लड़कों के सीने पर बाल आ जाते हैं तथा लड़कों एवं लड़कियों दोनों में ही बगल एवं जांघ के ऊपरी भाग में अथवा प्यूबिक क्षेत्र में बाल आ जाते हैं। इन लक्षणों को गौण लैंगिक लक्षण कहते हैं। अब हमारा अगला टॉपिक है किशोरावस्था में हार्मोन। जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि जब किसी लड़के या लड़की युवावस्था में कदम रखते हैं तो उनमें अनेक शारीरिक परिवर्तन दिखाई देते हैं। इन सभी शारीरिक परिवर्तन के पीछे हार्मोन का हाथ होता है। किशोरावस्था में होने वाले परिवर्तन हार्मोन द्वारा नियंत्रित होते हैं। हार्मोन रासायनिक पदार्थ हैं जो अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित किए जाते हैं। हमारे शरीर में कई अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। ये एक विशेष प्रकार के रासायनिक पदार्थ स्रावित करती हैं और इस रासायनिक पदार्थ को हार्मोन के नाम से जाना जाता है। यौवनारंभ के समय ही वृषण पौरुष हार्मोन अर्थात टेस्टोस्टेरोन का स्रावण प्रारंभ कर देता है। लड़कों में क्या होता है कि यौवनारंभ के समय वृषण में एक विशेष प्रकार के हार्मोन का स्राव होता है और इस हार्मोन को पौरुष हार्मोन या टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है। इसी प्रकार यह हार्मोन लड़कों में अनेक शारीरिक परिवर्तन का कारण है, जैसे दाढ़ी मूछ का आना इत्यादि। यौवन आरंभ के समय लड़कियों में अंडाशय द्वारा स्त्री हार्मोन अर्थात एस्ट्रोजन का उत्पादन किया जाता है। जिस प्रकार लड़कों में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का उत्पादन किया जाता है, ठीक वैसे ही लड़कियों में अंडाशय के द्वारा स्त्री हार्मोन अर्थात एस्ट्रोजन का उत्पादन किया जाता है। इस हार्मोन के कारण लड़कियों में स्तनों का विकास होता है तथा साथ ही अन्य शारीरिक परिवर्तन भी दिखाई देता है। इन हार्मोन के उत्पादन का नियंत्रण एक अन्य हार्मोन द्वारा किया जाता है जो पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित किया जाता है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे शरीर में कई सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। इसमें पीयूष ग्रंथि जो है ये हमारे मस्तिष्क में अवस्थित होती हैं और इसे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है, क्योंकि पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन द्वारा ही अन्य हार्मोनों के स्राव का नियंत्रण किया जाता है। अर्थात लड़कों में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन और लड़कियों में एस्ट्रोजन हार्मोन का उत्पादन पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन के नियंत्रण में ही होता है।
जनन प्रक्रिया प्रारंभ करने में हार्मोन की भूमिका। जैसा कि हम जानते हैं कि प्रत्येक जीव जनन की क्रिया द्वारा अपने जैसे संतान की उत्पत्ति करते हैं, तो इस प्रकार जनन प्रक्रिया प्रारंभ करने में हार्मोन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। हमारे शरीर में अनेक अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं जो कुछ विशेष प्रकार के रसायन का स्राव करते हैं, जिन्हें हार्मोन कहा जाता है। हमारे शरीर में कई सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं और इन सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों के द्वारा एक विशेष प्रकार के रासायनिक पदार्थ का स्राव किया जाता है और इस रासायनिक पदार्थ को हार्मोन के नाम से जाना जाता है। अंतःस्रावी ग्रंथियां हार्मोन रुधिर प्रवाह में स्रावित करती हैं, जिससे वह शरीर के विशिष्ट भाग अथवा लक्ष्य स्थल तक पहुंच जाता है। हमारे शरीर में ये जो अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, ये हार्मोन का प्रवाह रुधिर में करती हैं और इस प्रकार रुधिर के जरिए शरीर के विशिष्ट भाग अथवा लक्ष्य स्थल तक पहुंच जाता है। हमारे शरीर में अनेक अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, जैसे पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि इत्यादि। इसी प्रकार पुरुषों में वृषण तथा स्त्रियों में अंडाशय अंतःस्रावी ग्रंथियों की तरह हार्मोन का स्राव करती हैं। जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया कि हमारे शरीर में कई सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं जो हार्मोन का स्राव करती हैं, ठीक वैसे ही पुरुषों में वृषण और स्त्रियों में अंडाशय अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह कार्य करती हैं और हार्मोन का स्राव करती है। ऐसे हार्मोन जनन से संबंधित होते हैं, अतः लैंगिक हार्मोन कहलाते हैं। वृषण और अंडाशय जो हार्मोन स्राव करती हैं, ये हमारे जनन से संबंधित होती हैं, इसीलिए ऐसे हार्मोन को लैंगिक हार्मोन कहा जाता है। यह हार्मोन गौण लैंगिक लक्षणों के लिए उत्तरदायी हैं। हमारे शरीर में पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है, क्योंकि यह अन्य सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों को नियंत्रित करती है। पीयूष ग्रंथि से स्रावित एक हार्मोन अंडाशय में अंडाणु तथा वृषण में शुक्राणु के परिपक्व होने को नियंत्रित करता है। जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया कि हमारे शरीर में कई सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, इसमें से पीयूष ग्रंथि मास्टर ग्रंथि है जो हमारी मस्तिष्क में अवस्थित होती हैं और ये पीयूष ग्रंथि ही अन्य ग्रंथियों को नियंत्रित करती हैं। ठीक वैसे ही पीयूष ग्रंथि से स्रावित एक हार्मोन अंडाशय में अंडाणु तथा वृषण में शुक्राणु के परिपक्व होने को नियंत्रित करता है। पीयूष ग्रंथि से स्रावित हार्मोन पुरुष में टेस्टोस्टेरोन तथा स्त्री में एस्ट्रोजन स्रावित करने के लिए उद्दीपित करता है।
अब अगला टॉपिक है मानव में जनन काल की अवधि। युग्मक की परिपक्वता एवं उत्पादन की क्षमता पुरुषों में स्त्रियों की अपेक्षा अधिक अवधि तक रहती है। देखिए, होता क्या है कि मनुष्य में जो जनन काल की अवधि होती है ये एक निश्चित होती है और ऐसा देखा जाता है कि पुरुषों में अधिक उम्र में भी जनन क्षमता कायम रहती है, परंतु स्त्रियों में एक निश्चित उम्र के बाद जनन क्षमता का अभाव होता है। स्त्रियों में जनन क्षमता का प्रारंभ लगभग 10 से 12 वर्ष की आयु से हो जाता है तथा सामान्यतः 45 से 50 वर्ष की आयु तक चलता रहता है। यौवनारंभ पर अंडाणु परिपक्व होने लगते हैं और लगभग 28 से 30 दिनों के अंतराल पर किसी एक अंडाशय द्वारा एक अंडाणु का निर्मोचन होता है। इस अवधि में गर्भाशय की दीवार मोटी हो जाती है ताकि अंडाणु के निषेचन के पश्चात युग्मनज को ग्रहण कर सकें। इसके फलस्वरूप गर्भधारण होता है और यदि अंडाणु का निषेचन नहीं हो पाता तब उस स्थिति में गर्भाशय का मोटा स्तर उसकी रुधिर वाहिकाओं सहित निस्तारित हो जाती है। इससे स्त्रियों में रक्तस्राव होता है, जिससे ऋतुस्राव अथवा रजोधर्म कहते हैं। अर्थात ऋतुस्राव लगभग 28 से 30 दिन में एक बार होता है। पहला ऋतुस्राव यौवनारंभ में होता है, जिसे रजोदर्शन कहते हैं। लगभग 45 से 50 वर्ष की आयु में ऋतुस्राव होना रुक जाता है। ऋतुस्राव के रुक जाने को रजोनिवृत्ति कहते हैं। प्रारंभ में ऋतुस्राव चक्र अनियमित हो सकता है, जो कुछ समय के बाद नियमित होने लगता है। ऋतुस्राव चक्र का नियंत्रण हार्मोन द्वारा होता है। इस चक्र में अंडाणु का परिपक्व होना, इसका निर्मोचन, गर्भाशय की दीवार का मोटा होना एवं निषेचन न होने की स्थिति में उसका टूटना शामिल है। ऋतुस्राव चक्र में क्या होता है कि अंडाणु परिपक्व होते हैं, इसका निर्मोचन होता है, साथ ही साथ गर्भाशय की दीवार भी मोटी होने लगती है और अगर अंडाणु का निषेचन न हो तो ऐसी स्थिति में गर्भाशय की मोटी दीवार टूट जाती है। तो ये सभी चक्र ऋतुस्राव चक्र में शामिल है। यदि अंडाणु का निषेचन हो जाता है तो वह विभाजन करता है तथा गर्भाशय में विकास के लिए स्थापित किया जाता है। अब हम अगले टॉपिक में आएंगे, संतति का लिंग निर्धारण, लड़का अथवा लड़की। गर्भ में विकसित हो रहे शिशु लड़का होगा या लड़की होगी, इसके पीछे वैज्ञानिक कारण क्या है?
जब अंडाणु का निषेचन होता है, तब युग्मनज का निर्माण होता है। जैसा कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि लैंगिक जनन की क्रिया में अंडाणु और शुक्राणु का आपस में संयोजन होता है और इस प्रकार दोनों के संयोजन से युग्मनज का निर्माण होता है। युग्मनज में ही जन्म लेने वाले शिशु के लिंग निर्धारण का संदेश होता है। गर्भ में पल रहे शिशु का लिंग क्या होगा, ये उस युग्मनज में ही संचित होता है इसका संदेश। यह संदेश निषेचित अंडाणु के गुणसूत्रों में निहित होता है। कोशिका के केंद्रक में धागे जैसी संरचना उपस्थित होते हैं, जिन्हें गुणसूत्र कहा जाता है। गुणसूत्र के बारे में आप जानते होंगे कि किसी भी कोशिका के केंद्रक में कोशिका विभाजन के समय धागे जैसी संरचना दिखाई देती है। इन सभी संरचनाओं को गुणसूत्र कहा जाता है और इन्हीं गुणसूत्र के आधार पर यह निर्धारित की जाती है कि गर्भ में पल रहे शिशु का लिंग क्या होगा। सभी मनुष्यों की कोशिकाओं के केंद्रक में 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। किसी भी मनुष्य की कोशिका, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो, उनके शरीर की किसी भी कोशिका के केंद्रक में 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। इनमें से एक जोड़ी गुणसूत्र यानी दो गुणसूत्र लिंग सूत्र हैं, जिन्हें एक्स एवं वाई द्वारा सूचित किया जाता है। मनुष्य के किसी भी कोशिका में 23 जोड़े गुणसूत्र पाया जाता है। इसमें से एक जोड़ा गुणसूत्र लिंग गुणसूत्र होता है और इन्हें एक्स और वाई द्वारा सूचित किया जाता है। स्त्री कोशिका में दो एक्स गुणसूत्र होते हैं, जबकि पुरुष कोशिका में एक एक्स तथा एक वाई गुणसूत्र होते हैं। अगर आप किसी स्त्री शरीर से एक कोशिका लें तो इसमें दोनों लिंग जो गुणसूत्र जो होंगे वह एक्स गुणसूत्र होंगे, जबकि एक पुरुष कोशिका में लिंग गुणसूत्र में से एक एक्स और एक वाई गुणसूत्र होंगे। स्त्रियों के अंडाणु में सदा एक एक्स गुणसूत्र होता है, जबकि पुरुष के शुक्राणु में दो प्रकार के शुक्राणु होते हैं। उसमें से एक प्रकार के शुक्राणु में एक्स गुणसूत्र होता है और दूसरे प्रकार के शुक्राणु में वाई गुणसूत्र होता है। अब आइए इस चित्र के माध्यम से हम समझने की कोशिश करेंगे कि लिंग निर्धारण के पीछे का वैज्ञानिक तर्क क्या है। जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया कि जो अंडाणु होते हैं वे एक जैसे ही होते हैं और सभी अंडाणु में एक्स गुणसूत्र पाया जाता है, परंतु शुक्राणु दो प्रकार के होते हैं, एक्स शुक्राणु और वाई शुक्राणु।
अब देखिए होता क्या है कि जब किसी वाई शुक्राणु के द्वारा किसी अंडाणु को निषेचित किया जाता है और उसमें जो युग्मनज बनता है उसमें एक्स और वाई दोनों प्रकार के गुणसूत्र पाए जाते हैं और इससे उत्पन्न होने वाले शिशु का लिंग होगा नर, यानी वह शिशु लड़का होगा। परंतु अगर एक एक्स शुक्राणु किसी अंडाणु को निषेचित करता है इसमें जो युग्मनज बनेगा उसमें एक्स और एक्स यानी दोनों गुणसूत्र जो होगा वह एक्स एक्स होगा और इस प्रकार इसमें जो शिशु का विकास होगा वह एक्स एक्स गुणसूत्र वाली होगी, यानी वह मादा और यानी लड़की होगी। तो इस प्रकार लिंग निर्धारण होता है। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि जब एक्स गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज में दो एक्स गुणसूत्र होंगे तथा वह मादा शिशु में विकसित होगा। परंतु जब वाई गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज में एक एक्स गुणसूत्र तथा एक वाई गुणसूत्र होंगे तथा वह नर शिशु में विकसित होगा। अर्थात जन्म से पूर्व शिशु के लिंग का निर्धारण उसके पिता के लिंग गुणसूत्रों द्वारा किया जाता है। जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया कि पुरुष के द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले शुक्राणु दो प्रकार के होते हैं, एक एक्स और एक वाई। परंतु स्त्री के द्वारा उत्पन्न किए जाने वाले अंडाणु एक ही प्रकार के होते हैं, यानी सभी प्रकार के अंडाणु एक जैसे होते हैं। अर्थात बच्चे के लिंग के लिए उसकी मां उत्तरदायी नहीं होती है। अब हम पढ़ेंगे लिंग हार्मोन के अतिरिक्त अन्य हार्मोन। वृषण एवं अंडाशय के अतिरिक्त हमारे शरीर में अनेक अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। पुरुष में वृषण और स्त्रियों में अंडाशय एक अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में कार्य करती हैं, परंतु हमारे शरीर में वृषण और अंडाशय के अतिरिक्त अन्य कई सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं, जैसे पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि, अग्नाशय इत्यादि। तो इस प्रकार हमारे शरीर में कई सारी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं और इन सभी अंतःस्रावी ग्रंथियों की स्थिति हम चित्र के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। हमारे मस्तिष्क में मौजूद होती है पीयूष ग्रंथि, हमारे गले में मौजूद होती है थायराइड ग्रंथि, इसी प्रकार हमारे किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्रंथि पाई जाती है। अग्नाशय भी एक तरह की अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। इसी प्रकार स्त्रियों में अंडाशय और पुरुष में वृषण अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में कार्य करती हैं।
कुछ व्यक्तियों में गला बहुत फूला हुआ एवं उभरा हुआ हो जाता है। ऐसा अक्सर देखा जाता है कि कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके गले बहुत ही फूले हुए होते हैं। ये एक तरह की बीमारी है और इस रोग को घेंघा रोग यानी गाइटर कहते हैं। यह थायराइड ग्रंथि का रोग है जिसमें थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन का उत्पादन नहीं कर पाती है। ये जो घेंघा रोग है ये हमारी थायराइड ग्रंथि से संबंधित है और ये रोग तब होता है जब हमारी थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन का उत्पादन नहीं कर पाती है। हमारे शरीर में आयोडीन की कमी के कारण यह स्थिति उत्पन्न होती है। कुछ व्यक्ति मधुमेह से पीड़ित हो जाते हैं। मधुमेह यानी डायबिटीज ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें रक्त की ग्लूकोज मात्रा बढ़ जाती है। अग्नाशय द्वारा इंसुलिन हार्मोन का पर्याप्त मात्रा में उत्पादन न कर पाने के कारण यह रोग हो जाता है। इसी प्रकार एड्रिनल ग्रंथि का स्राव रुधिर में नमक की मात्रा को संतुलित करता है। एड्रिनल ग्रंथि एड्रीनेलिन नामक हार्मोन का स्राव करती है। पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन के माध्यम से प्राप्त आदेश के अनुसार ही अन्य ग्रंथियां हार्मोन का स्राव करती हैं। जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया कि पीयूष ग्रंथि हमारे शरीर की मास्टर ग्रंथि है और पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन के माध्यम से ही जो आदेश प्राप्त होता है उसी के अनुसार अन्य ग्रंथियां अपना अपना हार्मोन का स्राव करती है। इसलिए पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। पीयूष ग्रंथि हमारे मस्तिष्क के आधार में स्थित होते हैं और यह वृद्धि हार्मोन का भी स्रावन करती है, जो व्यक्ति की सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक है। पीयूष ग्रंथि हमारे शरीर में मास्टर ग्रंथि तो है ही, इसके साथ ही ये वृद्धि हार्मोन का भी स्रावन करती हैं। वृद्धि हार्मोन हमारे शरीर की सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक होती हैं। अब हम पढ़ेंगे कीट एवं मेढक में जीवन चक्र पूर्ण करने में हार्मोन का योगदान। बहुत सारे कीट एवं मेढक अपना जीवन चक्र पूर्ण करने में हार्मोन का योगदान लेते हैं। बिना हार्मोन का जीवन चक्र का पूर्ण होना संभव नहीं है। रेशम कीट का जीवन चक्र इस प्रकार होता है। चलिए सबसे पहले हम एग्जाम्पल ले लेते हैं रेशम कीट के जीवन चक्र का। रेशम कीट के जीवन चक्र में अंडा, लार्वा, प्यूपा और वयस्क चार अवस्था होती हैं। कीटों में एक अवस्था से दूसरे अवस्था में परिवर्तन को कायांतरण कहते हैं। कीटों में कायांतरण का नियंत्रण कीट हार्मोन द्वारा होता है। यानी जो भी कायांतरण होता है, जीवन चक्र के एक अवस्था से दूसरे अवस्था में परिवर्तन के लिए जो प्रोसेस होती है उससे कायांतरण कहा जाता है। इसी प्रकार कीटों में कायांतरण का नियंत्रण कीट हार्मोन द्वारा होता है।
अगला उदाहरण हम लेते हैं मेढक का। मेढक का जीवन चक्र इस प्रकार होता है। मेढक के जीवन चक्र में अंडा, टैडपोल और वयस्क होता है। मेढक में थायराइड द्वारा स्रावित हार्मोन थायरॉक्सिन इस कायांतरण को नियंत्रित करता है। मेढक में जो कायांतरण होता है, यानी जीवन चक्र के एक अवस्था से दूसरे अवस्था में जो परिवर्तन होता है, ये हार्मोन के द्वारा होता है। मेढक में जो थायराइड ग्रंथि होती है, इसमें थायरॉक्सिन नामक हार्मोन का स्राव होता है और इसे थायरॉक्सिन नामक हार्मोन कायांतरण को नियंत्रित करती है। थायरॉक्सिन के उत्पादन के लिए जल में आयोडीन की उपस्थिति आवश्यक है। यदि जल में पर्याप्त मात्रा में आयोडीन नहीं है तो टैडपोल वयस्क मेढक में परिवर्धित नहीं हो सकते हैं। अब आइए हम देखते हैं किशोर की पोषण आवश्यकताएं। किशोरावस्था तीव्र वृद्धि एवं विकास की अवस्था है, अतः संतुलित आहार आवश्यक है। संतुलित आहार में पर्याप्त मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण होते हैं। जब कोई व्यक्ति किशोरावस्था की अवस्था में होता है तो ये तीव्र वृद्धि और विकास की अवस्था है, इसीलिए इस अवस्था में संतुलित आहार अति आवश्यक है। संतुलित आहार में पर्याप्त मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, प्रोटीन होना चाहिए, वसा, विटामिन और खनिज लवण होना चाहिए। हमें नियमित रूप से रोटी, चावल, दाल, सब्जियां एवं फल का सेवन करना चाहिए। दूध अपने आप में संतुलित भोजन है। शिशुओं को मां के दूध से संपूर्ण पोषण मिलता है जिसकी उन्हें जरूरत है, इसीलिए मां के दूध को संपूर्ण पोषक कहा गया है। लोहा तत्व शरीर में रुधिर का निर्माण करती है। हमारे शरीर के लिए लोहा तत्व अति आवश्यक है, क्योंकि लोहा तत्व जो है ये रक्त का निर्माण करती है। लोहा प्रचुर खाद्य पदार्थ हैं हरी पत्तेदार सब्जियां, गुड़, मांस, संतरा, आंवला इत्यादि। अब अगला टॉपिक है व्यक्तिगत स्वच्छता। प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन एक बार स्नान करना चाहिए। किशोरों के लिए यह और भी आवश्यक है क्योंकि श्वेत ग्रंथियों की अधिक क्रियाशीलता के कारण शरीर से गंध आने लगती है। जब कोई व्यक्ति किशोरावस्था में कदम रखते हैं तो उनकी श्वेत ग्रंथियों की क्रियाशीलता अत्यधिक बढ़ जाती है, जिसके कारण शरीर से गंध आने शुरू हो जाते हैं। इसीलिए किशोरों के लिए प्रतिदिन स्नान करना अति आवश्यक है। लड़कियों को ऋतुस्राव के समय सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए। यदि सफाई नहीं रखी गई तो जीवाणु संक्रमण होने का खतरा रहता है। ऋतुस्राव के समय साफ सैनिटरी नैपकिन का उपयोग करना चाहिए।
इसी प्रकार हमारे लिए प्रतिदिन शारीरिक व्यायाम करना अति आवश्यक है। ताजी हवा में टहलना एवं व्यायाम करना शरीर के लिए फायदेमंद होती है। अतः सभी व्यक्तियों को अपने सामर्थ्य के अनुसार टहलना, व्यायाम करना एवं खेलना चाहिए। अब हम एक नजर डालेंगे भ्रांतियां एवं असत्य अवधारणाओं पर। हमारे समाज में कुछ भ्रांतियां एवं असत्य अवधारणाएं प्रचलित हैं। उसमें पहला तो ये है कि ऋतुस्राव के समय यदि कोई लड़की किसी लड़के को देखती है तो वह गर्भवती हो जाती है। यह हमारे समाज की एक अवधारणा है जो कि असत्य है, इसका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं है। इसी प्रकार अगला जो असत्य अवधारणा है वह यह है कि संतान के लिंग के लिए उसकी मां उत्तरदायी है। ये एक भ्रांति है जो कि असत्य है। इसमें संतान के लिंग के लिए उसकी मां उत्तरदायी नहीं होती है। इसी प्रकार अगला है कि ऋतुस्राव की अवस्था में लड़की का रसोई का काम करना निषिद्ध है। यह भी एक असत्य अवधारणा है। इस प्रकार हमारे समाज में कुछ भ्रांतियां और असत्य धारणाएं प्रचलित हैं। नशीली दवाओं यानी ड्रग्स का निषेध करें। अगर हमें स्वस्थ रहना है तो हमें नशीली दवाओं का निषेध करना होगा। नशीली दवा यानी ड्रग्स स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। डॉक्टर के सलाह के बिना किसी भी प्रकार की नशीली दवा का सेवन करना नहीं चाहिए। अतः हमें भ्रमित होकर नशीली दवा नहीं लेनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में सारे टॉपिक को कवर करने की कोशिश की गई और उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी फायदेमंद हुई होगी और इस वीडियो से आपने काफी कुछ सीखा होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक आप हमारे YouTube channel science platform को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि हर नए वीडियोस के अपडेट्स आप तक आसानी से पहुंच सके। स्टूडेंट्स, तब तक के लिए बाय।